मुंगेली जिले में भाजपा नेता का शव बिजली खंभे से बंधा हुआ मिला है। उसके गले पर बेल्ट बंधा था। ऐसी संभावना है कि बेल्ट से गला घोंटकर हत्या की गई है। मामला लोरमी थाना क्षेत्र का है। वार्ड नंबर पांच के रहने वाले शैलेंद्र जायसवाल एल्डरमैन रह चुके थे। इन दिनों सरकारी स्कूल में भाजपा सांसद अरुण साव के प्रतिनिधि की जिम्मेदारी संभाल रहे थे। बताया गया है कि रोज की तरह शुक्रवार को भी रामहीपुर स्थित अपने कियोस्क सेंटर में भी गए थे। सेंटर के आसपास उन्हें शुक्रवार शाम को देखा गया था। इसके बाद शाम को ही अपनी बाइक छोड़कर वहां से निकले थे, जिसके बाद से उनका पता नहीं चल सका था। रात तक नहीं लौटने पर पत्नी और घर के लोगों ने शैलेंद्र के दोस्तों को इस बात की जानकारी दी। परिजन अपने स्तर पर भी उनकी तलाश कर रहे थे। पुलिस को भी इस बात की खबर दी गई थी। रात में सभी शैलेंद्र की तलाश कर रहे थे, मगर कुछ पता नहीं चला। इसी बीच शैलेंद्र की पत्नी और बहन शनिवार सुबह रामहीपुर के आसपास भी उनका तलाश कर रहे थे। इसी दौरान एक खेत में शैलेंद्र का शव दोनों ने देखा था। शव देखते ही शैलेंद्र की पत्नी जोर जोर से रोने लगी। उसकी बहन ने पुलिस और परिजनों को सूचना दी, जिसके बाद पुलिस की टीम मौके पर पहुंची। तब उन्होंने देखा कि शैलेंद्र का शव खंभे से बंधा हुआ था। शरीर के कुछ हिस्सों में चोट के निशान थे। फॉरेंसिक की टीम भी मौके पर बुलाया गया था। फिलहाल शव को बरामद कर पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। पुलिस का साफ कहना है कि पीएम रिपोर्ट आने के बाद ही कुछ साफ हो पाएगा।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।